सब्सक्राइब करिए भारत का best bodybuilding channel bodybuilding insider. तो आज मैं एक ऐसी वीडियो बनाने जा रहा हूं जो कि आप लोगों में से कई लोगों ने एक्सपेक्ट नहीं करी होगी। आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि क्यों मुझे लगता है कि जो big ramy है, mr olympia big ramy होने वाले हैं नेक्स्ट ronnie coleman. और ये एक बहुत ही बड़ा स्टेटमेंट है because ronnie coleman कोई छोटे बॉडी बिल्डर नहीं है फ्रेंड्स, वो है आठ time Mister Olympia, the greatest body builder of all time Ronnie Coleman. तो मैं क्यों कह रहा हूं कि big ramy होंगे हमारे नेक्स्ट ronnie coleman, because आज मैं आप लोगों को कुछ ऐसे रीजंस बताने वाला हूं जो कि प्रूव कर देंगे कि big ramy होंगे हमारे नेक्स्ट mr olympia किंग। तो हमारा पहला रीजन है कि जो bodybuilding के अंदर वापस से वो जमाना आ चुका है जिसके अंदर की साइज और कंडीशनिंग दोबारा से फेवरेट हो चुकी है जजेस की। Because guys, जब शॉन रोडन जीते थे, जब उन्होंने phil heath को हराया था, और जब ब्रैंडन करी जीते थे mr olympia चैंपियन, तो बहुत से लोग कह रहे थे कि जो जजेस हैं उन्होंने ये दावा कर दिया है कि अब एस्थेटिक्स और कंडीशनिंग स्टेज पे देखी जाएगी, साइज नहीं देखा जाएगा। अगर साइज देखा जाता तो रोली विंकलर हमारे mr olympia होते। जब ronnie coleman के टाइम पे साइज और कंडीशनिंग देखी जाती थी, जे कटलर हुआ करते थे, मार्कस रूल हुआ करते थे उस एरा के अंदर, तो वही अब एरा वापस आ चुका है। big ramy अब वो एरा वापस लेकर आ चुके हैं। जजेस दोबारा से अब साइज और कंडीशनिंग को ज्यादा प्रेफर करते हैं और big ramy के पास वो वाली रेसिपी आ चुकी है जिसके अंदर की वो अपना साइज और कंडीशनिंग दोनों अच्छी तरीके से मैच कर सकते हैं। तो हम लोग अपने अगले रीजन की तरफ बढ़ते हैं जो कि है big ramy ने ब्रैंडन करी को, जो कि डिफेंडिंग mr olympia चैंपियन थे, उनको मात दे दी mr olympia के अंदर। और जैसे कि आप लोग जानते हो कि जो ब्रैंडन करी है वो peak of aesthetics body builder के अंदर आते हैं। अगर हम लोग एस्थेटिक्स की बात करें तो ब्रैंडन करी एस्थेटिक्स है उनके पास, पर उनको भी big ramy ने मात दे दी। अब इससे क्या पता लगता है फ्रेंड्स कि big ramy कोई छोटे मोटे बॉडी बिल्डर नहीं है, वो एक लेवल के बॉडी बिल्डर अब बन चुके हैं। उनकी जो कंडीशनिंग और साइज है वो मैच करता है mr olympia क्राइटेरिया। और यही ronnie coleman दर्शाया करते थे अपने एरा के अंदर, जो कि एस्थेटिक लोग होते थे जैसे कि फ्लेक्स व्हीलर, शॉन रे, और ये सारे एस्थेटिक बॉडी बिल्डर्स को भी ronnie coleman मात दिया करते थे। वैसे ही big ramy इस एरा के अंदर ब्रैंडन करी, phil heath और हादी चुपान जैसे बॉडी बिल्डर्स को हरा देते हैं। एक टाइम ऐसा भी था फ्रेंड्स जिसके अंदर ronnie coleman की भी अच्छी प्लेसिंग नहीं आया करती थी, जैसे कि big ramy की नहीं आया करती थी, कि जैसे 2018 के अंदर big ramy सिक्स्थ प्लेस पे आए थे और प्रीवियस ईयर के भी अंदर उनकी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं हुआ करती थी। वैसे ही ronnie coleman भी फिफ्थ, सिक्स, सेवंथ और इलेवंथ प्लेस भी आ चुके हैं mr olympia के अंदर। पर जब 1998 आया था तब mr olympia वो पहली बार जीते थे और उन्होंने फ्लेक्स व्हीलर को हराया था। और 1999 जो कि अगले साल mr olympia हुआ था उसके अंदर उन्होंने अपनी विक्ट्री को रिपीट किया था। तो वैसे ही उम्मीदें हमको big ramy के साथ है, जैसे कि वो इस साल mr olympia पहली बार जीते हैं, अगले साल भी वो अपनी विक्ट्री को रिपीट करेंगे। तो हम लोग अपने नेक्स्ट रीजन की तरफ बढ़ते हैं जो कि है big ramy अभी भी एक यंग बॉडी बिल्डर में आते हैं। जैसा कि आप लोग जानते हो कि bodybuilding एक एज रिलेटेड स्पोर्ट होता है, एक सर्टन एज के बाद bodybuilding नहीं खेली जाती। जैसे कि आप लोग जानते हो कि बहुत से बॉडी बिल्डर्स इसका एग्जाम्पल हैं, जैसे कि ronnie coleman, डोरियन येट्स। एक पर्टिकुलर एज के आने के बाद उनकी फिजिक बेहतर नहीं हो सकती। और फिर इससे बड़ा एग्जाम्पल मैं आपको क्या ही बताऊं फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोग जानते हो कि इस साल वो फोर्टी फर्स्ट बर्थडे उन्होंने अपना सेलिब्रेट किया था, और जैसे कि आप लोगों ने उनकी परफॉर्मेंस देखी भी थी mr olympia के अंदर कि वो अपनी फिजिक को नहीं ठीक करके आ पाए थे। वैसे ही फ्रेंड्स जो big ramy है अभी भी यंग है, अभी उनकी एज है थर्टी सिक्स ईयर्स ओल्ड।
तो फ्रेंड्स उनके पास अभी काफ़ी टाइम है कि वो Mr Olympia के अंदर एक बढ़िया रेन बना सकते हैं अभी भी फ्रेंड्स। जैसे कि आप लोग जानते हो कि जब phil heath यंग हुआ करते थे, जब ronnie coleman अपने टाइम में यंग हुआ करते थे, तो उनकी फिजिक पीक पर हुआ करती थी। वैसे ही big ramy जैसे अभी यंग है, उनकी जो फिजिक है वो पीक पर है और यही उनको फायदा उठाना चाहिए और नेक्स्ट Mr Olympia की तैयारी करनी चाहिए। तो फ्रेंड्स big ramy अभी भी एक यंग बॉडी बिल्डर है और मेरे हिसाब से उनके अंदर एक बहुत ही अमेजिंग पोटेंशियल है कि हम उनसे एक बढ़िया परफॉर्मेंस देख सकते हैं Mr Olympia की स्टेज पे। तो फ्रेंड्स अगले रीजन पर बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को एक चीज रिमाइंड करना चाहता हूं कि अगर आप लोग ये वाली वीडियो एंजॉय कर रहे हो तो इस वीडियो को बहुत ही बड़ा लाइक they दीजिए। ये लाइक इस चैनल को सपोर्ट करेगा, bodybuilding को सपोर्ट करेगा और मैं चाहता हूं कि भारत के अंदर bodybuilding को बढ़ावा दिया जाए। तो हम लोग अपने नेक्स्ट रीजन की तरफ बढ़ते हैं जो कि है big ramy एक ऐसे कोच के साथ है जो कि ronnie coleman के साथ हुआ करते थे और वो बहुत ही फेमस कोच माने जाते हैं इस स्पोर्ट के अंदर। उनका नाम है मिस्टर चैड निकल्स। जी गाइस, big ramy ने लास्ट ईयर ही अपना जो कोच है बदल लिया था। उन्होंने अपना कोच चैड निकल्स को चूज किया था। एंड गाइस जो चैड निकल्स एक लेजेंडरी कोच माने जाते हैं, उन्होंने बहुत से फेमस बॉडी बिल्डर्स को ट्रेन किया है और ronnie coleman उनमें से एक हैं। तो फ्रेंड्स वो जानते हैं कि साइज और कंडीशनिंग को कैसे बैलेंस किया जाता है, कैसे वो फ्रीकीनेस लेकर आई जाती है Mr Olympia स्टेज के अंदर। तो चैड निकल्स रिस्पॉन्सिबल थे कि वो इस साल Mr Olympia जीते हैं big ramy, और big ramy के साथ उनका सपोर्ट स्टाफ जैसे कि डेनिस जेम्स जो कि उनके फर्स्ट कोच थे Mr Olympia के अंदर, उन्होंने भी उनको काफी ज्यादा सपोर्ट किया था। तो गाइस इतना बढ़िया सपोर्ट और इतने बढ़िया कोच के साथ Mr Olympia big ramy अगला भी जीतेंगे, ऐसा हम लोग उम्मीद लगा के रख सकते हैं, because ronnie coleman के पास एक बहुत ही बढ़िया सपोर्ट और एक कोच था। वैसे ही अब big ramy के पास भी एक बढ़िया सपोर्ट और एक बढ़िया कोच आ चुका है। तो चलिए हम लोग अपने last but not the least reason की तरफ बढ़ते हैं जो कि है कि bodybuilding के अंदर हमको एक Mr Olympia रेन की जरूरत है। जैसा कि आप लोग जानते हो कि Phil Heath, Ronnie Coleman, Dorian Yates, Lee Haney और आर्नोल्ड श्वार्ज़नेगर का एरा आया था bodybuilding के अंदर कि उन्होंने अपने टाइम पे 6, 7, 8 बारी Mr Olympia बने थे वो लोग। पर फ्रेंड्स इस बारी वो रेन मिसिंग है Mr Olympia के अंदर। शॉन रोडन और ब्रैंडन करी फेल कर चुके हैं वो वाली चीज़। वैसे ही फ्रेंड्स मैं चाहता हूं कि big ramy के अंदर वो पोटेंशियल है, वो स्पार्क है, वो एनर्जी है, वो पोटेंशियल है कि वो एक body building mister Olympia reign जाहिर कर सकते हैं अपनी, जैसे कि वो 5 बारी Mr Olympia, 6, 7, 8 बारी भी अपना टाइटल वो जीत सकते हैं Mr Olympia का। तो वही bodybuilding को इस टाइम पे एक ज़रूरत है एक Mr Olympia रेन की। तो फ्रेंड्स यही वो रीज़न था कि Mr Olympia जैसे कि ronnie coleman 8 बारी जीते हैं, वैसे ही पोटेंशियल big ramy के अंदर है कि वो भी अपना एक टाइटल रेन कम से कम अपनी एक नंबर ऑफ Mr Olympia जीत जाए और अपना एक एरा बना ले Mr Olympia के अंदर। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर आप लोग सहमति रखते हो और आपको लगता है कि big ramy हो सकते हैं हमारे नेक्स्ट ronnie coleman, because जो उनका स्ट्रक्चर है, साइज, कंडीशनिंग सब कुछ मैच करी जा सकती है। पर फ्रेंड्स अगर आप लोग मेरा ओपिनियन मानोगे तो ronnie coleman को रेप्लिकेट करना कोई आसान बात नहीं है। ronnie coleman एक लेजेंडरी बॉडी बिल्डर है, वो greatest body builder of all time में से आते हैं। तो अगर big ramy ronnie coleman का 1/4 भी अगर इस टाइम पे कर जाते हैं इस एरा के अंदर, तो वही अपने में बहुत बड़ी बात होगी। मैं big ramy से कोई एक्सपेक्टेशंस नहीं जाहिर करना चाहता, पर मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि bodybuilding के अंदर इस टाइम पे एक Mr Olympia चैंपियन की जरूरत है और मेरे हिसाब से big ramy से ज्यादा बढ़िया बॉडी बिल्डर इस टाइम पे कोई भी नहीं है। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वाली वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को बहुत बड़ा लाइक they दीजिए, सब्सक्राइब करिए भारत का बेस्ट बॉडी बिल्डिंग चैनल और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलिए व्हाट्सएप पे। तो फ्रेंड्स, मैं आपको मिलता हूं अगली वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Till then take care and bye.